हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मौके पर पहुँचे वायू सेना के हेलिकॉप्टर NDRF की टीम ने पुलीस और फायर ब्रिगेट की मदद से 106 लोगों को रेस्क्यू कर लिया तेज हवा के साथ बारिश और पानी के तेज बहाव की वज़े से बचाव कारे में भारी परिशानिया हुई मौके पर D.Y.S.P. अश्विनी पातल, तैसीलदार किरन सुक से, D.Y.S.P. दत्ता तोटेवाण और पुलीस निरिक्षक भरत जादव सहित, पुलीस और फायर ब्रिगेट के अधिकारी भी मौजूद थे गौरतलब है कि एक हफता पहले ही, यहाँ पिकनिक मनाने आये कांदविली के एक युवक की नदी में डूब कर मौत हो गई थी दूसरी और सुबा मुसलादार बारिश से, पालघर जिले भर में जन जीवन अस्तिव्यस्त हो गया है पालघर, बोईसर, सफाला, दहानू, वस्साई, नाला सुपारा, विरार आधी जगाओं पर एक-एक फुट पानी भर गया है पालघर से जागुब टीवी की रिपोर्ट